दोस्तो यह most requested वीडियो बहुत सारे लोगों ने कहा है कि under 15,000 ऐसी smart watch बताएं जिसमें calling feature हो और बहुत सारे कमाल के feature हो और सारे के सारे जो आज कल sensor आ रहे हैं वो मिल जाएं तो दोस्तो आज ऐसी ही 5 smart watch आपके लिए लेके आए हैं मैं हूँ सचिन गिल नमस्ते जी दोस्तो जो 5 smart watch आपके लिए लेके आए हैं उसमें हमने causes करी है कि उसका display बहतर हो देखने में बहुत ही अच्छा लगता हूँ प्रीमियम होना चाहिए ऐसा नहीं है कि display बक्वास सा वो लगए और उसके बाद हम देखते हैं उसमें sensors कितने हैं जो sports activities के लिए वो आप watch ले रहे हो वो watch वाकी में आपके काम की है या नहीं उसके बाद हम देखेंगे OS उसमें कौन सा है और उसके बाद देखेंगे सबसे important calling feature है या नहीं और connectivity features भी हम देखेंगे तो दोस्तों सबसे पहली स्मार्ट वोच है इसमें Samsung Galaxy Active उसका जो display है 1.1 इंच का है अब आप कहेंगे यार इस display इतना चोटा ले लिया और उसके बाद भी इसने नंबर तो फाइव में यह रख लिया तो सबसे पहले है Samsung अपने आपे brand है और उसके बाद जो इसका display है न वो छोटा जरूर है बड़ दोस्तों उसमें आप यह देखिए उसकी जो clarity है न डिस्पले के आप देखके मजा जाएगा दोस्तों आपको इसमें 424 ppi pixel per inch मिल जाएगे जो बहुत ही कमाल का display इसमें इसमें मिल जाएगा अगर बात करें 360 multiply 360 pixels आपको देखने को मिलेंगे जो की बहुत ही कमाल का है मैंने Samsung की watch इसी में दूसरी यूज की है जिसका नाम था samson gear sports वह पहली वोच थी बत उसका display इतना कमाल का है दूसरी watch आप देखना भूल जाएगे इसलिए हमने नंबर 5 पर रखी है तो अगर दोस्तों notification की बात करें तो notification इसमें सारे ही मिल जाएगा alarm weather यह वो सब कुछ आपको मिल जाएगे find my phone जैसे feature इसमें आपको देखने को मिल जाएगे दोस्तों इसमें Bixby voice assistant भी मिल जाएगा बट वो कितना काम का है वो मैंने use किया था तो काम का है बट वो इतना responsive नहीं है gear sports में अगर इसमें बात करें तो थोड़ा advance वो होगा तो अच्छा काम करेगा Bixby पहले से बहुत अच्छा हो चुका है दोस्तो sports activity की बात करें तो सारे ही sports activity मिल जाएंगे आपको इसमें सबसे कमाल की बात Samson health app मिल जाएगे उसमें बहुत सारे आप जो है sports related program या आप जो है trainer है या आपको इसमें मिल जाएंगे जिसे subscribe भी कर सकते है paid भी है free भी है और वो आपके according जो है इसमें help करेगी आपको fit होने में यह सबसे अच्छी चीज मेरे को इसमें लगी दोस्तो इसमें sleep tracking heart rate tracking spo2 sensors सारे ही मिल जाएंगे बट जो heart rate है वो जब आप check करेंगे तब ही उसको check एसा नहीं है कि आप वो 247 जो है वो चलता रहेगा दोस्तों अगर बात करें ओपरेटिंग सिस्टम की तुर्टीजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाए galaxy app store मिल जाएगा जहां से बहुत सारे watch basis आप डाउनलोड कर सकते हैं लिमिटे मतलब watch basis तो samsung के पास में बहुत सारे हैं इसमें आपको मिल जाएगी इसमें 1.15 गीगाहर्ट्स का processor आपको मिल जाएगा अगर इसमें दोस्तों sensors की बात करें तो यहां पर बहुत सारे sensors एक एयर प्रेसर इसमें नहीं है heart rate sensor, SPO2 sensor, gyroscope sensor, magnetic sensor सब आपको मिल जाएगा यहां पे air pressure sensor आपको नहीं मिलेगा दोस्तों connectivity की बात करें तो यहां पे Bluetooth के साथ आप connect कर सकते हैं, Wi-Fi भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, दोस्तों आपको इसमें GPS ओरे, GPS के साथ मिल जाएगा, जो सबसे बड़ी और कमाल की बात है, Wi-Fi connectivity भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगी, अगर दोस्तों यहां पे बैटर कर सकते हैं, या notification देख सकते हैं, आप call बात नहीं कर सकते हैं, इसलिए हमने इसको number 5 पर रखा है, pricing इसकी 14,99, 0 rupees आपको मिल जाएगी, दोस्तों number 4 पर रखा है, OPPO की वो जो launch हुई थी, और इसका जो screen size है, वो 1.6 inch है, थोड़ा बड़ा है, बट यहां पे दोस्तों आपक pixels मिलेंगे, 360 multiply, 360 pixels मिलेंगे, और जो pixel पर inch मिलेंगे, वो 318 ppi मिलेंगे, पिक्सल पर inch, अगर दूसरी smart post से करें, Samsung जो number 5, उससे बहुत कम है, बट इसमें कुछ चीजे हैं, और extra है, अगर दोस्तों बात करें, या notification सारे ही आपको मिल जाएंगे, और यहां तक कि आपको speaker भ where OS और इसमें आपको 1GB RAM और 8GB ROM मिल जाएगी, दोस्तों अगर बात करें, यहां पे Google का where OS होना एक कमाल की बात है, क्योंकि अगर दोस्तों OS की बात करें, important क्यों है, क्योंकि Google का where OS और भी company यूज़ करती है, तो जो OS ज्यादे चलेगा, उस पे apps ज्यादा बनेंगे, watch faces ज्य Google where OS होना, अगर दूसरे OS की बात करें, जो अलग-अलग company है, अलग-अलग OS यूज़ करती है, तो वहां पे एक problem आती है, वहां पर developers नहीं होते, apps नहीं मिलती, watch faces कम मिलते हैं, तो एक सबसे plus point, OPPO Watch के लिए यहां पर यह है, इसका फायदा यह है, आपको Google App Store मिल जाएगा, जिससे आप watch की app डाउनलोड कर सकते हैं, अब app यहां पे कम है, बट आने वाले टाइम में आपको बहुत सारी apps मिल जाएगे, दोस्तो इस watch में sensors की बात करें, OPPO Watch में, तो आपको सारी sensor मिल जाएगे, heart rate sensor बगारा सब मिल जाएगे, बट SPO2 sensor यहां पर missing है, तो एक minus point हो गय 430 MH की यहां पर battery आपको देखने मिलेगी, जो की पहली watch से Samsung से बहुत जादा है, और काफी दिन तक यह चलने में बहुत जरूरी है, तो यहां पर थोड़े PPI पिक्सल पर इंच जादा होते तो बहतर होता, बट फिर भी यह अपने आप में watch में और कमाल के feature है, तो यह इसल watch को हमने number 3rd पर रखा है, इसमें जो screen है, वो 1.65 inch की screen है, AMOLED screen है, और जो आपको यहां पर pixels मिलेंगे, वो 454 x 454 pixels मिलेंगे, तो pixels बहुत जादे हैं, screen की clarity बहुत जबरजस्त है, और यहां पर 332 pixels पर इंच मिलेंगे, जो की OPPO वाली वह से जादे हैं, Samsung वाली से कम है, बट इसमें और भी कमाल के feature आपको देखने को मिल जाएंगे, दोस्तों notification को बात करें तो लगबख सारे ही notification आपको मिल जाएंगे, चाहें call का हो, या किसी भी चीज़ का हो, वो आपको मिल जाएगा, और इसके साथ आप call receive कर सकते हैं, और watch से ही बात कर सकते हैं, speaker इतना effective watch का होत होता नहीं है, चो कोई भी watch आप ले लीजिए, बट यह है कि ना होने से यह बहतर option होता है, इसमें आपको Amazon built-in Alexa भी मिल जाएगा, बट वो ओटी के थूपडेट के साथ आपको मिल जाएगा, यानि कि software अपडेट करेंगे, तो उसके साथ आपको मिल जाएगा, अगर यहां पर sensors की बात करें, तो सारे ही sensors आपको इसमें मिल जाएगे, SPO2 sensor भी मिल जाएगा, stress sensor भी मिल जाएगा, heart rate 24-7 आपको इसमें मिल जाएगा, जो continuously आपका heart rate चेक करता रहेगा, जो एक कमाल की बात है, दोस्तों internal memory के बात करें, 3GB internal memory आपको यहां को मिलेगी, और जो OS है, वो watch OS है, यानि कि Amazfit का अपना watch OS है, तो वो है, तो मतलब एक third party OS है, तो यहां पर app store आपको, मतलब apps बहुत कम मिलेगी, वाच faces आपको मिल जाएगे, यह limitation होता है, अगर आप कोई OS ऐसा ले रहे हैं, जो किसी और watch में मिलता नहीं है, अपना बना रहे हैं, तो वहां पर एक limitation हो कम apps बनाते हैं, कम watch face बनाते हैं, तो यहां पर होता है, दोस्तों यहां पर connectivity को बात करें, Bluetooth 5.0 आपको मिल जाएगा, और यहां पर Wi-Fi connectivity के हिसाप से आपको इसमें मिल जाएगी, जो कमाल की बात है, इन-build GPS के साथ आपको मिल जाएगे, अगर battery की बात करें, 471MH की battery है, जो 7 days तक काफी होती है, आपकी watch को चलाने के लिए, बस अरते, आप उसमें GPS यूज़ ना कर रहे हो, GPS कम यूज़ करेंगे, GPS अगर आप यूज़ करेंगे, तो कोई भी वाचिन में से ले ली दिये है, वो लगभख एक ही दिन के करीब वो चलेगी, क्योंकि GPS आप जो यूज़ यहाँ पर मिल जाएगा, तो दोस्तों नमबर टू पर यह watch रखी गए है, OnePlus की watch, जिसका display size है, 1.39 inch जो के circular है, और जिसका resolution 454 x 454, resolution है screen का जो कमाल का है, अगर इसमें PPI pixel per inch की बात करें, यहाँ पर 326 PPI है, जो पहली वाली watch है, उनसे थोड़ा जाद है, बट Samson वाली से फि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, तो दोस्तों यहाँ पर अगर notification को बात करें, लगबख सारे notification जो regular होते हैं, वो screen पर देख सकते हैं, वो आपको मिल जाएगा, और यहाँ पर speaker और mic मिल जाएगा, जिसके साथ ही आप cold receive भी कर सकते हैं, जो एक कमाल की बात है, दो सेंसर की बात करें, तो इसमें लगबख सारे ही सेंसर आपको मिल जाएगे, air pressure से लेके heart rate 24-7 और SPO2 सेंसर मिल जाएगा, जाइसकोप सेंसर मिल जाएगा, सारे ही सेंसर आपको मिल जाएगे, अगर इसमें internal memory के बात करें, 4GB की इंटरनल मेमोरी है, जो 2GB आप music भी उसमें र आपको मिल जाएगा, अगर बैटरी के बात करें, 420MH की बैटरी मिल जाएगी, जो की 14 देश तक बैटरी चल सकती है, इसके साथ ही आप music control सभी में कर सकते हैं, जितनी watch मैं बता रहा हूँ, वहाँ पर music control आप watch के साथ कर सकते हैं, दोस्तों ये watch connect होगी, OnePlus app के थूँ इसका size of 1.39 inch है, जो की दूसरों के बराबर है, amyloid है, और circular है, और दोस्तों regulation सेम ही है, 454, multiply 454, बट यहाँ पे pixel per inch यो है, वो बहुत जाद है, जो की 464 ppi pixel per inch है, जो देखने में बहुत ही कमाल की और खुबसूरा display इसका लगता है, इसलिए हमने इसको number one पर रख, watch का size है, screen size ह जो बहुत है, मतलब आपको लगता ही नहीं, चारो तरफ से blagels है, आपको blagels बहुत कम दिखेंगे, दूसरी watch आप देखेंगे, samson की watch को छोड़ेंगे, samson में भी blagels कम है, यहाँ भी blagels कम, दोस्तों यहाँ पर notification सारे ही आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, और सबसे कमाल की बात, इसमें भी आपको speaker, mic मिल जाएंगे, जिसे call, receive कर सकते हैं, watch से ही आप पात कर सकते हैं, जो एक definitely अच्छा option है, दोस्तों यहाँ पर sensors की बात करें, heart rate sensor, SPO2 sensor, और आपका gyroscope sensor, magnetic sensor, सारे ही sensor मिल जाएंगे, आपको screen पर दिख रहे होंगे, और जो heart rate है, वो आपको 24- 7 इसमें देखने को मिल जाएगा, जो कमाल की बात है, दोस्तों यहाँ पर अगर RAM की बात करें, 32MB की RAM है, क्योंकि जो operating system है, यहाँ Huawei का, खुद का operating system है, और internal memory तो यहाँ पर 4G भी internal memory मिल जाएगी, जिसमें कि आप music store कर सकते हैं, और directly अपने watch के साथ सुन सकते हैं, कोई भी earphone connect करने के बाद, सारी apps में ऐसा कर सकते हैं, बट internal memory तो कर सकते हैं, दोस्तों इस watch की बात करें, तो iOS और Android के साथ दोनों के साथ connected है, आपको देखने को मिल जाएगी, अगर दोस्तों connectivity की बात करें, Bluetooth 5.0 मिल जाएगा, जो कि विलकुल latest है, और इसमें GPS भी आपको मिल जाए इसके price की बात करें, 14,990 रुपए है, इन watch के link आपको description में मिल जाएगे, सारी apps के आप वहाँ से चाके check कर सकते हैं, purchase करनी है तो कर सकते हैं, बट मैंने इसके according आपको बताया कि कौन-कौन सी watch में कौन-कौन से आपको सबसे best option मिल जाएगे, अगर display की बात करें, तो Huawei का display best है, उसके बाद Samsung का display best है, बट Samsung में कुछ limitation है, कुछ चीज़े missing है, वहाँ, तो दोस्तो इसलिए हमने Samsung को number 5 पर रखा है, तो दोस्तो, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई, ये पसंद आई तो like करना, और इस वीडियो से related कोई भी query है, तो comment में लिखके जरूर पूछना, हम उसका answer आपको करेंगे, और चैनल को subscribe करना मत भूला, आज की वीडियो के ले इतना ही, thank you so much, पन्यवात रहूं